हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ शिवानी, आपका स्वागत है मेरी किचन में। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी बहुत ही आसान तरीके से हेल्दी एंड testy aloo palak ki sabji. तो चलिए शुरू करते हैं सब्जी बनाना। सब्जी बनाने के लिए यहाँ मैंने ढाई सौ ग्राम पालक के पत्ते ले लिए, जिन्हें अच्छे से पानी से साफ कर लिया, और तीन से चार हरी मिर्च। इसका हमें एक स्मूथ सा पेस्ट तैयार करना है। पेस्ट बनके तैयार है, तो चलिए शुरू करते हैं। सब्जी बनाने के लिए यहाँ मैंने कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल गरम कर लिया है। यहाँ पर मैंने तीन से चार मीडियम साइज के आलू लिए, जिन्हें अच्छे से पानी से साफ कर लिया है। आलूओं को हमें लाइट गोल्डन होने तक फ्राई करना है। एक से दो मिनट हो गए हैं। यहाँ पर हम नमक ऐड करेंगे। नमक हमें सारा नहीं ऐड करना, लगभग आधा ही ऐड करना है। ऐसा करने से आलू बढ़िया सी नमकीन हो जाती है, वरना वो सब्जी में फीकी लगती है और आलू जल्दी पक भी जाता है नमक डालने से।
लगभग
आठ से नौ मिनट हो गए हैं। यहाँ आप देख सकते हैं आलू बढ़िया सा लाइट गोल्डन हो चुका है। तो चलिए आलू को निकाल लेते हैं।
वापिस
हम बचे हुए तेल में ही सब्जी तैयार करेंगे। सबसे पहले आधा चम्मच जीरा डालना है। जीरा तड़कने लगा है। यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए, जिन्हें बहुत बारीक सा चॉप कर लिया है। दस से बारह लहसुन की कलियाँ जिनको ग्रेट करके लिया है, और दो इंच अदरक का टुकड़ा, अदरक को भी यहाँ मैंने ग्रेट करके लिया है। ऐसा करने से सब्जी में इनका फ्लेवर बहुत अच्छे से आता है। अदरक और लहसुन को हम एक साथ लाइट गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। यहाँ पर लहसुन अदरक फ्राई हो गया है, तो चलिए प्याज को भी ऐड कर देते हैं। प्याज को भी हम लाइट गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। आप देख सकते हैं प्याज बढ़िया सा फ्राई हो गया है। हमें इतना ही चाहिए, इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं चाहिए। तो यहाँ पर मसाले भी ऐड करते हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मसालों को भी हम एक से दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पे ही भूनेंगे। मसाले पक गए हैं। अब हम यहाँ पर जो पेस्ट तैयार करके रखा है पालक का, उसको भी हम ऐड कर देंगे। पेस्ट डालने के बाद हम फ्लेम को हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पे ही हमें इसे तब तक भूनना है जब तक कि पालक का कलर चेंज ना हो, पालक और मसाले तेल ना छोड़ दें।
हो जाए।
लगभग पाँच से छः मिनट बाद यहाँ पर हम एक पिंच हींग को भी ऐड करेंगे। इस स्टेज में हींग को ऐड करने से हींग का फ्लेवर सब्जी में ज़बरदस्त आता है। जिसे हींग ना पसंद हो वो स्किप भी कर सकता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मसालों ने तेल भी छोड़ दिया है और पालक ने भी अपना कलर चेंज कर दिया है। यहाँ पर हम ग्रेवी तैयार करेंगे।
दिया है।
ग्रेवी को तैयार करने के लिए यहाँ पर ब्लेंडिंग जार पर पानी डाल के ले लिया ताकि थोड़ी सी पालक वेस्ट ना हो। और यहाँ पर फिर से हम पानी ऐड कर देंगे। लगभग यहाँ पर मैंने दो बड़े कप पानी ऐड किए हैं। साथ के साथ बचे हुए नमक को और आलूओं को भी हम यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके सारा डाल देंगे।
सब्जी में एक उबाल आने देते हैं। यहाँ पर सब्जी में उबाल आ गया है, इसको हम कवर करके पाँच से छः मिनट तक हाई फ्लेम पे और पकाएंगे। चलिए चेक कर लेते हैं सब्जी को। आप देख सकते हैं सब्जी बनके तैयार है। आलू को पाँच से छः मिनट ही पकाया है क्योंकि आलू पहले से फ्राई करने में पक गया था। आप सब्जी में कलर देख सकते हैं कितना बढ़िया सा है। यहाँ पर हम गरम मसाला भी ऐड कर देते हैं और इसको भी पूरी सब्जी में अच्छे से मिला देते हैं। यहाँ पर फ्लेम को बंद कर दिया है, सब्जी बनके तैयार है। पर अभी इसका एक लास्ट स्टेप बाकी है। सब्जी को सर्विंग बाउल में निकाल के राई, हींग, जीरे का एक तड़का भी डाल देंगे। इससे जो सब्जी का स्वाद है वो दस गुना बढ़ जाता है। यदि आपको सब्जी की recipe पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें।